Hello friends, welcome to Trendline Stocks. आज देखिए TATA POWER कंपनी लिमिटेड के रिजल्ट्स आए हैं आज मार्केट एंड होने के बाद में। अब इसके रिजल्ट क्या कुछ कल की तारीख में ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव जनरेट कर सकते हैं TATA POWER के अंदर, वो हम यहां से देखने की कोशिश करेंगे। हालांकि हमने देखा है, देखिए जितनी भी कंपनीज के रिजल्ट आए हैं वो अपने क्वार्टर ऑन क्वार्टर से तो अच्छे आ रहे हैं, लेकिन एस्टिमेट से वो अच्छे नहीं आ रहे हैं। तो यहां पर मेरे पास में एस्टिमेट्स का कोई आंकड़ा नहीं है कि मैं आपको कंपेयर करके दिखाऊंगा। वो अगर किसी मीडिया प्लेटफॉर्म पे आएगा तो डेफिनेटली मैं उसको, अ, शॉर्ट्स बनाकर मैं आपके सामने लेके आऊंगा। लेकिन फिलहाल क्या इनके रिजल्ट्स हैं, क्या माइलस्टोन इन्होंने अचीव किया है, वो मैं आपको दिखा देता हूं। एंड टेक्निकली ये देख लेते हैं कि कौन से लेवल पर ये एक्चुअली में इस वक्त है और किन लेवल से हमें सावधान रहना है। यानी कि अगर उन लेवल पर ये आता हुआ दिखाई दे, टच करता हुआ दिखाई दे, तो हमें दूर से इसको एग्जिट करके निकल जाना है। जो अभी इसमें गिरावट दिखाई है वो दौर जारी रह सकता है, अदरवाइज तो यहां से रिबाउंड होने के भी चांसेस पूरे पूरे नजर आ जाएंगे। तो पहले आप आज का डेटा देख लीजिए। आज इतनी भारी गिरावट के अंदर तकरीबन 3% की गिरावट है, 217.95 एंड क्लोजिंग प्राइस 218 का यहां पर आपके सामने आता हुआ दिखाई दे रहा है। और आगे लेके चलता हूं 267.85, इसको याद रखिएगा, ये रीसेंट केस के 52 वीक हाई है, जहां से इसने बहुत सीवियर करेक्शन दिखाकर एंड जो लो लेवल्स थे वो दिखाए थे तकरीबन 207 रुपए के, यानी कि 60 रुपए की गिरावट इसके अंदर आई थी अभी पिछले कुछ दिनों में ही। एंड 51.65 के हैं इसके 52 वीक लो। तो ये दो लेवल्स हैं, दो की पॉइंट जो हमें अपने दिमाग में रखना चाहिए। अब आज की सिक्योरिटी वर्सेस डिलीवरी पोजीशंस अगर देखें तो, अ, ज्यादातर ऐसे स्टॉक्स में जहां पर एक मूव आकर जा चुका है वहां पर आज डिलीवरी परसेंटेज कोई बहुत ज्यादा आपको नहीं दिखाई देंगी। तो यहां पर 22% के आसपास की डिलीवरी परसेंटेज आपके सामने आ रही है। अब मैं सीधे आपको लेके चल रहा हूं, देखिए इसके रिजल्ट्स के ऊपर। एंड ये एक, अ, बेसिकली प्रेस रिलीज है जो TATA POWER ने निकाली है, उसके अंदर क्या कुछ कहा है वो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम लोग अभी हाईलाइट कर लेते हैं। सबसे बड़ी बात की यहां पर स्ट्रॉन्ग Q2 FY22 results आए हैं with 36% increase in Q2 consolidated PAT at 506 crore, 506 crore रुपए का इनका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स रहा है। कंसोलिडेटेड बेसिस पर बात कर रहे हैं जो एक्चुअली में 36% ज्यादा है, तो ये प्लस पॉइंट यहां पर दिखाई दे रहा है। 13% इंक्रीज इन कंसोलिडेटेड रेवेन्यू जो 9,502 करोड़ पर है, तो रेवेन्यू भी इंक्रीज हुआ है, टॉप लाइन में इंक्रीमेंट है, बॉटम लाइन में इंक्रीमेंट है। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो ये चीजें यहां से अच्छी आती हुई दिखाई दे रही हैं। सोलर ईपीसी ऑर्डर बुक की बात करें तो इस वक्त जो है 9,264 करोड़ की यहां पर आती हुई दिखाई दे रही है। ये भी चीज आपको दिमाग में रखनी चाहिए। साथ ही में अभी मैंने 2 से 3 दिन पहले एक वीडियो TATA POWER के ऊपर डाली थी जिसमें मैंने आपको बताया था एनटीपीसी का एक प्रोजेक्ट जो राजस्थान में है उसके लिए इनको क्या कुछ कहा गया है, कितनी बड़ी बात वहाँ कही गई है, एंड वो एक नेगेटिव पॉइंट भी क्रिएट कर सकता है आने वाले टाइम में TATA POWER के लिए। वो वीडियो भी आप जाके जरूर देखिएगा, ऊपर आई बटन में मैं लिंक देने जा रहा हूं, बहुत ताजा खबर है वो भी। I hope कि आपने वो चीज सुनी हो, और नहीं सुनी है तो वो वीडियो जरूर देखिए। अब इसका जो माइलस्टोन है वो बहुत दिनों से फेसबुक के ऊपर एंड बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आता हुआ दिखाई दे रहा है कि इन्होंने 1000 electric vehicle charging points successfully install कर लिए हैं across different parts of India. 1000 charging station आपके लिए तैयार खड़े हैं, आप जाएँ लॉन्ग ड्राइव पे भी तो भी आपको दिक्कत का सामना नहीं करना होगा। आपको सिर्फ एक बार मैपिंग करनी है कि जिस रूट पर आप जा रहे हैं वहाँ पे कहां कहां किस किस लोकेशन पे ईवीज मिल सकते हैं। और ये एक बहुत छोटा नंबर है। अगर आप इंडिया की, अ, ज्योग्राफिकल लोकेशंस अगर आप देखेंगे तो एक बहुत छोटा नंबर है। अभी कई गुना ज्यादा EV station, EV charging station आपको आते हुए दिखाई देंगे अक्रॉस इंडिया। तो ये कुछ, अ, मेजर पॉइंट्स हैं जो यहाँ पर, अ, बेसिकली इस कंपनी ने स्टार्टिंग में ही टॉप पे हाईलाइट किए हैं। अब इसकी वजह से क्या कुछ इंपैक्ट हो सकता है वो देखने की कोशिश करते हैं। डेटा हम लोगों ने ऑलरेडी देख लिया है। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास में चार्ट के ऊपर ये स्थिति है, थोड़ा सा ये मैं आपको बता देता हूं। ये है वो टॉप के पॉइंट जो टू सिक्सटी सेवन रुपीज के आसपास है, इसके ऑल टाइम हाई है। एंड यहाँ से इसने करेक्शन दिखाया यहाँ तक का तकरीबन दो सौ आठ रुपए के आसपास तक का ये करेक्शन था। तो ये, अ, साठ रुपए के आसपास जो इसने गिरावट दिखाई है, यहाँ से एक रिबाउंड तो होने लगा था, लेकिन देखिए आज की स्कैंडल ने एक्चुअली में इस रिबाउंड को रोक दिया है। लेकिन आज जो देखिए कैंडल बनी है, आपको भी पता है किस कारण बनी है और इतनी ज्यादा शार्प सेलिंग मार्केट्स के अंदर आई है। तो मैं ये कह सकता हूँ शायद इस चीज को देखते हुए कि अगर हम आज की कैंडल को इग्नोर कर दें तो ये बेसिकली वापस से ऊपर की ट्रैजेक्टरी में जाता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि ये जो लेवल्स हैं ये एक रेजिस्टेंस का लेवल है TATA POWER के लिए जो पिछले कई दिनों में क्रॉस नहीं हो पाया, आप क्लियरली यहाँ पर देख पा रहे होंगे। एंड अगर मैं इसको प्रिसाइजली आपके सामने लेके आऊँ कि, अ, लेवल्स कौन से हैं, तो टू थर्टी फाइव रुपीज के लेवल्स हैं और अभी भी क्रॉस नहीं हुए। तो जो रेजिस्टेंस है वो टू थर्टी फाइव रुपीज पर है। अगर ये दो सौ पैंतीस रुपए का रेजिस्टेंस निकाल देता है कल की तारीख में, डिसाइसिवली क्लोज हो जाता है डेली चार्ट्स के ऊपर, यहाँ पर हम लोग डेली चार्ट देख रहे हैं, डेली चार्ट पर ही क्लोज हो जाता है, तब इसके अंदर डेफिनेटली हम लोग बाइंग साइड के अंदर फिर से एक पोजीशन देख सकते हैं जो अगेन इसको 265 प्लस के लेवल पर लेके दिखा, लेके जा सकती है। ये चीज हमें समझनी चाहिए। इस कैंडल को इसलिए मैं आज बेसिकली इग्नोर कर रहा हूं, फिर आपको बता देता हूं, क्योंकि आज जो सेलिंग आई है वो मैंने ऑलरेडी आपके निफ्टी टुमारो वाली वीडियो में मैंने कवर किया है, तीनों पॉइंट्स आप वो देख सकते हैं जाकर। तो मैं ये समझता हूं कि आज इतनी ज्यादा सेलिंग की वजह से ये स्टॉक के अंदर वो सेलिंग प्रेशर आया है, अदरवाइज इसके अंदर जो रिजल्ट्स की एक्सपेक्टेंसी थी वो बहुत हाई थी और ये टू थर्टी फाइव रुपीज का जो बैरियर था ये आज क्रॉस हो सकता था सक्सेसफुली।
लेकिन यहाँ पर एक चीज और इंक्लूड कर देता हूं कि मैंने एस्टिमेट्स के साथ में अभी TATA POWER के रिजल्ट्स को नहीं कंपेयर किया है, तो मैं ये नहीं कह सकता कि Q2 के दम पर कल इसके अंदर कोई गैप अप होने वाली है या बहुत बड़ा मूव आने वाला है। मैं सिर्फ आपको यही कहूंगा कि कल हम लोग देखते हैं किस तरीके से यहां पर ओपनिंग होती है और क्या कुछ आगे के लेवल्स आते हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है कि 235 के ऊपर वापस से बाइंग इनिशिएट आप कर सकते हैं। 265 प्लस के लेवल्स यहां पर आएंगे, 267 पर अगेन एक रेजिस्टेंस का यहां पर फेस ये करेगा ये स्टॉक का प्राइस। और अगर हम बात करें नीचे की तरफ तो क्लियरली आप देख ही रहे हैं 208 रुपीस के लेवल अगर ये नीचे की तरफ ब्रीच करता है तो इसके अंदर वीकनेस और भी ज्यादा आ जाएगी, जो इसको 50 डेज के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज तक लेके जाने में सक्षम होगी डाउन साइड के अंदर। तो मेरा मानना यह है कि आपको 208 रुपए के लेवल एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरीके से देखने चाहिए एंड 235 रुपीस के जो लेवल्स हैं वो इमीडिएट रेजिस्टेंस है जो बेसिकली क्रॉस होते हैं तो फिर ये 265 रुपीस तक जा सकता है। तो बिल्कुल हायर एंड की बात करूं तो ये रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है 267 रुपीस के आसपास एंड लोअर एंड की बात करूं तो 208 रुपीस पर ये आपके सामने सपोर्ट आ रहा है। इन दोनों के बीच में कहीं ट्रैवल कर सकता है और इन दोनों के बीच में ही आपको अगर एग्जिस्टिंग पोजीशन है तो वहां से एग्जिट लेना है या फिर नई ट्रेड की अपॉर्चुनिटी देखनी है। ये ऑल ओवर मेरा व्यू यहां पर आता हुआ दिखाई दे रहा है TATA POWER के अंदर। बाकी हम देखते हैं कल किस तरीके का मूव बनता है, उसी के हिसाब से रिव्यू करके वापस से इसके अंदर कोई पोजीशन इनिशिएट करने की राय बनाएंगे। तो फिलहाल देखिए वीडियो में इतना ही। ये वीडियो आपको कैसे लगी प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। Till then thank you, bye bye.